हाड़ौती क्षेत्र के मेरे सभी लघु उद्यमी और नए इनोवेशन, नए स्टार्टअप कर कर अपनी सेवाएं देने वाले सभी उद्यमी व्यापारियों को इस MSME मेले के लिए मैं शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। MSME sector मध्यम, लघु और सूक्ष्म उद्योग के रूप में एक महत्वपूर्ण योगदान इस देश की अर्थव्यवस्था में दे रहा है। आज भी भारत के अंदर अर्थव्यवस्था की पहिए को चलाने में MSME sector का बहुत योगदान है और उसी के साथ रोजगार देने में भी MSME sector का बहुत बड़ा योगदान है। MSME sector के अंदर एक व्यापक रूप से बहुत बड़ी संभावना है। कोटा बूंदी क्योंकि एक ऐसा क्षेत्र है जो कृषि पर आधारित है, जहां कोटा स्टोन का पत्थर है, जहां हमारे लघु उद्योग के रूप में अलग-अलग सेक्टर के लोग में उद्यमी हैं, हमारी कोटा डोरिया की साड़ी, ऐसे बहुत सारी लघु उद्यमों के कारण कोटा की एक बड़ी पहचान है। कोई समय हुआ करता था कि कोटा को औद्योगिक नगरी कहा जाता था। अब वो समय फिर आ गया है कि हम कोटा को किस तरीके से औद्योगिक नगरी के रूप में स्थापित करें। इसके लिए मैं यहाँ के नौजवानों को आग्रह करना चाहता हूं कि आप MSME sector हो, नई रिसर्च जो लोगों ने किया है, नई स्टार्टअप जो लोगों ने शुरू किया है, उसको समझें और किस तरीके से इस सेक्टर में हम नई क्रांति ला सकते हैं। यहाँ के नौजवानों के अंदर एक व्यापक उद्यमिक संभावना मैं देखता हूं। यहाँ पानी, बिजली, रोड कनेक्टिविटी, रेल कनेक्टिविटी, आने वाले समय में एयर कनेक्टिविटी भी होगी। हम कनेक्टिविटी के रूप में भी देखें तो कोटा देश का एक प्रमुख शहर है और इसलिए मेरा आपसे आग्रह है कि कोटा में लगने वाले इस MSME मेले के अंदर, एक्सपो के अंदर और नए स्टार्टअप जो देश के अलग-अलग हिस्सों में आए हैं उसमें जरूर पधारें।
देखें किस किस तरीके से देश के अलग अलग राज्यों के अंदर अपनी वहां की संभावनाओं को देखते हुए MSME sector के अंदर, लघु उद्योग के अंदर, कुटीर उद्योग के रूप में उन्होंने किस तरीके से अपने उत्पाद को केवल राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाकर एक दुनिया को के अंदर उनकी बाजार, नया बाजार मिला है। MSME sector द्वारा संचालित विभिन्न योजनाओं की आपको जानकारी मिलेगी। खादी ग्रामोद्योग, कोयर बोर्ड और विशेष रूप से विभिन्न उत्पादकों की प्रदर्शनी भी यहां लगेगी, जिसको हम देखकर ये देख सकते हैं कि क्या-क्या संभावनाएं कोटा में हैं। उन संभावनाओं के आधार पर हम नए उद्योग लगाने का योजना बना सकते हैं। पिछली बार यहां डिफेंस एक्सपो हुआ था, MSME के बाद स्टार्टअप मेला होगा। मेरा कोशिश है कि यहां के उद्यमियों में जो आत्मविश्वास से भरे हुए हैं, लेकिन संभावनाओं को अवसर में बदलना है। और मैं कह सकता हूं, जितनी बेहतर संसाधन की उपलब्धता हाड़ौती में है, उतना संसाधन की उपलब्धता देश में कहीं नहीं है। इसलिए आइए इस MSME मेले के अंदर नए उद्यमी भी आए और जो विभिन्न उत्पादों की प्रदर्शनी लगेगी उसके लिए कोटा की जनता भी आए, वहां लगने वाले मेले में खरीदारी करें। और हमारी जो महिला है कोटा की, जो छोटे-छोटे स्टार्टअप चलाती है, उन्होंने किस तरीके से घर में रहकर एक बेहतरीन उत्पाद तैयार किया है, उसको भी देखें, खरीदे भी सही। और हमारी कोशिश होना चाहिए कि हमेशा लोकल को वोकल बनाना है, लोकल के माल को खरीदना है। हमारी MSME sector हो या हमारी महिला उद्यमी हो या हमारी छोटे-छोटे काम करने वाले छोटे कारीगर हो, हस्तशिल्प वाले उद्योग वाले हो, उनकी कला की कलाकृतियां हो, उस सबको खरीदें और उनको प्रोत्साहन भी दें। मैं आपका इस मेले में हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। ये मेला 4 और 5, 6 तारीख को लगेगा। मुझे आशा है होली के इस शुभ अवसर पर आप मेले का लाभ उठाएंगे और आने वाले समय में कोटा को MSME sector का बड़ा हब बनाने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।